सरकारी काम में लापरवाही तो आपने सुनी होगी लेकिन लापरवाही किस हद तक हो सकती है ये हम आपको बताते हैं मामला खालचरोद का है यहाँ पुत्र को कोरोना वैक्सिन के दोनों डोज लगे लेकिन सर्टिफिकेट पिता के नाम से जारी कर दिया गया जबकि पिता की 93 साल की उम्र में वर्ष 2018 में मौथ हो चुकी है लेकिन सर्टिफिकेट में उन्हें 26 साल का नोजवान बताया गया है विक्रम मार्ग खालचरोध निवासी किराना व्यापारी अशोक पूरवाल उम्र 60 वर्ष ने अभे नियूस को बताया कि उन्होंने कोरोना वैक्सिन के दोनों डोज लगवा लिये पहले डोज में उन्होंने अधार कार्ट को आइडेंटिब पूर्फ के तौर पर प्रस्तूत किया था डोज तो लग गया लेकिन ये ऑनलाइन रजिस्टर नहीं हुआ उन्हें 26 साल का बताया गया है सरकारी मशीनरी की लापरवाही के शिकार अशुक पूर्वाल का कहना है कि अब हर स्थान पर वैक्सिनेशन का सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है ऐसे में मुझे दोनों डोज लग चुके हैं ये साबित करना असंभव है उन्होंने मामले में SDM को आविदन सौपकर सर्टिफिकेट में सुधार करने की मांग की है इधर SDM पुर्शुत्म कुमार का कहना है कि आविदन आया है आगामी कारेवाही के लिए BMO को पत्र लिखा गया है क्या किया है आपने अच किसको अधिकारी क्या बोले अधिकारी कि बना कि तरसुदार करेंगे